राजेश और कविता गुड़गांव का एक नया शादीशुदा जोड़ा, जिनकी शादी हाल ही में कोरोना काल के बीच लॉकडाउन में हुई थी और लॉकडाउन खुलने के बाद ही दोनों ने अपना Honeymoon प्लान किया। ज़्यादा दूर तो जा नहीं सकते थे, इसलिए उन्होंने नज़दीक ही किसी हिल स्टेशन जाने का प्लान बनाया और फिर एक दिन दोनों अपनी कार से नैनीताल के लिए निकल पड़े। सुबह गुड़गांव से निकले और सूरज ढलते ही दोनों नैनीताल पहुंच गए। नैनीताल आम दिनों में पर्यटकों से भरा रहता है, मगर उन दिनों में वहां ज्यादा लोग नहीं थे। बाजार भी आधा खुला आधा बंद था, मगर एक नए शादीशुदा जोड़े को भीड़ भाड़ से क्या मतलब। उन दोनों को तो एक दूजे का साथ और नैनीताल की खूबसूरत हसीन वादियों से मतलब था। उन्होंने एक होटल में चेक इन किया और अपने कमरे में जाकर फ्रेश हुए और शाम सात बजे दोनों होटल से बाहर निकल के पैदल ही नैनीताल की झील के चारों तरफ चहलकदमी करने लगे। एक लंबे समय तक घर पे कैद रहने के बाद नैनीताल आके दोनों को सच में बहुत अच्छा लग रहा था। दोनों काफी देर तक झील के किनारे एक बेंच में हाथों में हाथ डाले बैठे रहे और रात में करीब दस बजे अपने होटल में वापस आकर दोनों ने डिनर ऑर्डर किया। डिनर के बाद कविता तो अपने कमरे में चली गई, मगर राजेश एक सिगरेट सुलगाने होटल से बाहर आ गया। रात में खाना खाने के बाद उसे सिगरेट पीने की आदत थी। राजेश होटल के बाहर झील के किनारे सिगरेट पी रहा था। उसने देखा पास ही सड़क किनारे एक बोर्ड लगा हुआ था जिसमें शहर का नक्शा बना हुआ था, जिसमें नैनीताल के और आसपास के कुछ बढ़िया टूरिस्ट स्पॉट्स दिखाए गए थे। उस नक्शे में एक बहुत बड़ा घना जंगल भी था। उसके बीच में बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था किलबरी। राजेश ने अपने जेब से मोबाइल निकाला और उस मैप की एक फोटो खींच ली। वहीं पास में एक और आदमी बीड़ी पी रहा था। उसने राजेश को फोटो खींचते हुए देखा तो कहा,
साहब जी घूमने आए हो, अच्छा होगा कि आप लोग एक गाइड ले लो, वो आपको पूरा नैनीताल बहुत अच्छे से घुमा देगा, वरना कहीं आप लोग भटक गए और गलत जगह पहुंच गए तो मुश्किल हो जाएगी। यहाँ बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ आपको नहीं जाना चाहिए।
राजेश को गाइड वाला ये आइडिया सही नहीं लगा, क्योंकि वो Honeymoon पे आए थे और गाइड का साथ होना मतलब कबाब में हड्डी साथ लेके घूमना। इसलिए राजेश ने उस आदमी की बात को टाल दिया और होटल के अंदर आ गया। कमरे में आके उसने देखा कविता सो चुकी थी। वो भी बगल में जाकर लेट गया। उसने अपने मोबाइल में उस नक्शे की फोटो को अच्छे से देखा और फिर वो भी सो गया। अगली सुबह दोनों उठे, फ्रेश हुए, ब्रेकफास्ट किया और कहाँ घूमने जाएंगे ये तय किया। राजेश को पता नहीं क्या सूझा, उसने कविता को चाइना पीक चलने के लिए कहा। दोनों के पास अपनी कार तो थी ही, तो दोनों निकल पड़े चाइना पीक की तरफ।
पूरी रोड खाली थी, ज़्यादा ट्रैफिक नहीं था। चाइना पीक पहुंचकर दोनों ने काफ़ी देर तक सेल्फीज खींची। कुछ देर बैठे और एक दुकान वाले से दो चाय और मैगी बनाने को कहा। जब तक मैगी और चाय रेडी हो रही थी, तब तक राजेश ने दुकान वाले से पूछा, भाई, इस रोड में आगे जाएंगे तो क्या मिलेगा? कोई बढ़िया जगह है देखने लायक? दुकान वाला बोला, साहब, यहाँ से आगे जाएंगे तो आपको किलबरी के जंगल मिलेंगे और कुछ नहीं। हाँ, जंगल खूबसूरत ज़रूर है, पुराने अंग्रेज़ों के ज़माने के बंगले वगैरह हैं वहाँ पर, पर वहाँ कोई रहता वहता तो है नहीं, इसलिए वहाँ कोई जाता नहीं है। वहाँ ना नेटवर्क है, ना कोई घर, ना दुकानें। कोई ऐसी जगह जाना क्यों पसंद करेगा? राजेश बोला, अच्छा, अंग्रेज़ों के ज़माने के बंगले, फिर तो जगह काफ़ी खूबसूरत होगी। बंगले सही सलामत हैं या टूट फूट चुके हैं? हाँ साहब, खिड़कियां दरवाजे तो टूट ही चुके हैं, मगर दीवारें और छत आज भी वैसी की वैसी ही हैं। मैंने भी दूर से ही देखा है उन बंगलों को, कभी पास नहीं गया। दुकान वाला टेबल में चाय और मैगी रखते हुए बोला, वैसे एक सलाह दूं साहब, वहां जाइएगा मत। राजेश ने आश्चर्य से पूछा, पर क्यों? दुकान वाला बोला, इसका जवाब तो नहीं है साहब, पर वहां कोई जाता नहीं है, इसलिए मैंने कहा आप पूरा नैनीताल देख लीजिए, काफ़ी अच्छी अच्छी जगह है यहाँ, पर किलबरी का वो इलाका ठीक नहीं है। घने डरावने जंगल के अलावा कुछ है ही नहीं वहां पे। जूठे बर्तन धोते हुए वो दुकान वाला बोला। अब राजेश के मन में कई सवाल खड़े होने लगे कि आखिर ऐसी क्या बात है उस जगह में कि ये हमें वहां जाने से मना कर रहा है। अब उसके मन में वहां जाने की चुलबुली सी मचने लगी। उसने उस दुकान वाले का पेमेंट किया और कार में बैठकर किलबरी की तरफ निकल पड़ा। उसकी वाइफ ने उसे वहां जाने से रोका, लेकिन राजेश बोला, अरे देख तो लेते हैं उस जगह को, अगर अजीब लगेगा तो वापस आ जाएंगे। कुछ किलोमीटर की ड्राइव के बाद दोनों किलबरी पहुंच गए। सच में वो जंगल बहुत घना था। मुश्किल से ही सूरज की रोशनी जमीन तक पहुंच पा रही थी, मगर वो जंगल डरावना तो बिल्कुल भी नहीं था, बल्कि खूबसूरत था, खासकर एक नए शादीशुदा जोड़े के लिए जिन्हें ऐसी जगहें आकर्षित करती हैं। राजेश धीमे धीमे गाड़ी चला रहा था। वो और उसकी बीवी सड़क के दोनों तरफ के जंगलों को निहार रहे थे। ऊंचे ऊंचे चीड़ के पेड़ों के बीच राजेश को एक कच्ची सड़क अंदर जंगल में जाती दिखाई दी। उस कच्ची सड़क में दूर एक ऊंचा पत्थरों का बना हुआ गेट भी था। उसकी बनावट को देख के लग रहा था जैसे वो ब्रिटिश काल में बनवाया गया हो। वो गेट आज भी मजबूती से खड़ा था। उस गेट को और उस रास्ते को देखकर लग रहा था जैसे वो अंदर किसी कस्बे को जाता हो। राजेश ने कविता से कहा, वो दुकानदार बोल रहा था जंगल में अंग्रेजों के बनाए गए बंगले हैं, लगता है ये रास्ता उसी कॉलोनी की तरफ जाता है, क्यों ना अंदर चल के देखा जाए। कविता घबराते हुए बोली, नहीं राजेश, इतने घने जंगल में अकेले अंदर जाना मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, प्लीज वापस लौट चलो। राजेश बोला, अरे कुछ नहीं होगा, दोबारा यहाँ आने का मौका नहीं मिलेगा, अब आ ही गए हैं तो अंदर चल के देख लेते हैं। ऐसा बोल के राजेश ने अपनी कार उस कच्चे रास्ते की तरफ मोड़ ली।
वो दोनों उस रास्ते में काफ़ी अंदर तक आ गए थे, मगर उन्हें ना कोई कॉलोनी दिखी, ना ही कोई बंगला। चारों तरफ ऊंचे ऊंचे घने पेड़ों के अलावा कुछ नहीं था। राजेश बोला, कुछ भी कहो यार, ये जगह है तो बहुत सुंदर, मुझे ऐसी जगहें बहुत आकर्षित करती हैं। कविता बोली, अच्छा, मुझे तो ऐसी जगहों से बहुत डर लगता है। राजेश हंसते हुए बोला, चलो थोड़ा और अंदर चल के देखते हैं, कुछ मिला तो ठीक, नहीं तो वापस लौट चलेंगे। अब ठीक है ना? उस घने जंगल में बने कच्चे रास्ते के ऊपर राजेश की कार धीमी गति से आगे बढ़ रही थी। चारों तरफ पक्षियों की चहचहाट, झिंगुरों की गूंज और चीड़ के पेड़ों से टकरा के गुजरते हवा के झोंकों की धुन के साथ राजेश की कार का इंजन जुगलबंदी कर रहा था। आगे जाके जब कुछ नहीं मिला तो कविता बोली, राजेश, हम बहुत देर से सिर्फ चले जा रहे हैं, ना ही रास्ता खत्म हो रहा है ना ही जंगल, हम बहुत अंदर आ चुके हैं, अब प्लीज़ लौट चलो। राजेश को कविता की ये बात ठीक लगी और उसने गाड़ी को मोड़कर वापस जाना ही बेहतर समझा। राजेश ने कार को टर्न किया और वापस जाने लगा। तभी एक ऐसी आवाज़ आई जैसे गाड़ी के नीचे कुछ आ फंसा हो, और फिर एक जोरदार आवाज़ के साथ गाड़ी का पिछला टायर फट गया। राजेश और कविता गाड़ी से नीचे उतरे। उन्होंने देखा गाड़ी के पिछले टायर में एक लोहे की कांटों वाली तार उलझी पड़ी थी और पिछला टायर फट गया था। कविता बोली, इतनी बड़ी कांटों की तार तुम्हें दिखी नहीं राजेश? राजेश बोला, अब पता नहीं यार कहां से आ गई, दिखाई नहीं दी। कविता बोली, अब प्लीज जल्दी टायर बदलो, मुझे डर लग रहा है। राजेश बोला, अब हाँ रुको, अभी बदल देता हूँ। राजेश ने गाड़ी की डिक्की खोली और स्टेपनी निकाली, मगर उसे जैक नहीं मिला। वो बोला, शिट यार, जैक तो घर पे ही रह गया, अब यहाँ कोई मदद के लिए मिलेगा भी नहीं। राजेश ने अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और चेक किया तो पाया उसमें सिग्नल ही नहीं थे। वो कविता से बोला, देखो तुम्हारे फ़ोन में सिग्नल है क्या? कविता ने भी चेक किया, मगर उसके फ़ोन से भी सिग्नल गायब थे। राजेश बोला, शिट यार, अब क्या होगा, शाम भी होने वाली है और फ़ोन में सिग्नल भी नहीं है। कविता बोली, मैंने तुम्हें पहले ही मना किया था यहाँ आने के लिए। राजेश चीखते हुए बोला, अरे हाँ मेरी गलती है, लेकिन अब क्या करें, ये इंपॉर्टेंट है। दोनों ने चारों तरफ नजर घुमाई, मगर दूर दूर तक सिवाय जंगल के कुछ नहीं था। कविता बोली, चलो ना पैदल ही वापस चलते हैं, मेन रोड में कोई ना कोई गाड़ी वाला जरूर मिल जाएगा। राजेश बोला, वापस पैदल? कम से कम सात आठ किलोमीटर पीछे है मेन रोड, पैदल चलते चलते अंधेरा हो जाएगा, क्यों ना थोड़ा आगे ही चल के देख लिया जाए, क्या पता आगे सच में कोई घर मिल जाए। उन दोनों के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। वो दोनों सामने की ओर पैदल ही चल दिए। राजेश को उम्मीद थी कि सामने ज़रूर कोई ना कोई मदद मिल जाएगी, लेकिन कविता को कोई उम्मीद नहीं थी कि कोई मिलेगा।
कम से कम एक किलोमीटर चलने के बाद उन्हें एक नहर मिली, जिसमें पानी बह रहा था। उस नहर के ऊपर लकड़ी का एक बड़ा ही खूबसूरत पुल था। उन दोनों ने पुल को पार किया और थोड़ा चलने के बाद उन्हें एक बड़ा सा बंगला दिखाई दिया। अंग्रेज़ों के ज़माने का एक बड़ा और बेहद ही आलीशान बंगला, समय के साथ साथ जिसकी दीवारें काली पड़ चुकी थी, मगर वो बंगला आज भी उतना ही खूबसूरत लग रहा था जितना सौ साल पहले लगता होगा। राजेश और कविता जैसे जैसे उस बंगले के नज़दीक पहुंच रहे थे, ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो जैसे उस बंगले का आकार बड़ा हो रहा हो। बंगले के सामने एक बड़ा सा फव्वारा था जिसमें सिवाय धूल, मिट्टी और सूखे पत्तों के अलावा कुछ नहीं था। कविता बोली, राजेश, मुझे तो नहीं लगता यहाँ कोई रहता होगा। चलो ना यहाँ से वापस लौट चलते हैं, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। राजेश बोला, यार तुम डरती बहुत हो, थोड़ा रुको तो सही, अंदर जाकर देखते हैं। राजेश और कविता दोनों उस बंगले के मुख्य दरवाजे पे पहुंचे। वो एक बहुत बड़ा विशालकाय दरवाजा था जो लगभग पिछले सौ सालों से रास्ता रोके खड़ा था। राजेश ने दरवाजे को धकेला और वो दरवाजा आवाज करता हुआ खुल गया। दरवाजे के खुलते ही अंदर का नज़ारा देखकर राजेश और कविता का मुंह खुला का खुला रह गया। वो एक आलीशान बंगला था। दीवारों में बड़ी बड़ी तस्वीरें टंगी हुई थी जिनमें अंग्रेजी साम्राज्य के अफसरों के चित्र थे। बेहतरीन नक्काशियों से लदे हुए ऊंचे ऊंचे स्तंभ जो उस बंगले की छत को अपने कंधों पे संभाले हुए थे। छत से लटक रहा रंग बिरंगे कांच से बना हुआ झूमर बता रहा था कि वो बंगला किसी बेहद ही रईस आदमी का घर हुआ करता था। सामने ऊपर जाती दो बड़ी सीढ़ियां जो लग रहा था मानो जैसे चांद तक जाने का रास्ता हो। हाँ, चारों तरफ धूल, मिट्टी, सूखे पत्ते, मकड़ी के जाले थे, मगर ये सब उस बंगले की खूबसूरती को जरा भी कम नहीं कर पा रहे थे। राजेश और कविता उस बंगले को देखकर इतने उत्साहित हो गए थे कि वो भूल गए थे कि वो वहां मदद मांगने आए थे और उन्हें वापस भी जाना है। बंगले के अंदर घूमते घूमते कब शाम हो गई उन्हें पता ही नहीं चला। राजेश और कविता सीढ़ी से होते हुए ऊपर गए। वहां एक बड़ा सा आलीशान बेडरूम था, मगर वो भी धूल मिट्टी से ढका हुआ था। मगर एक बात उन दोनों को बहुत अजीब लगी, वो था उस बेडरूम में रखा हुआ बेड और उसमें बिछा हुआ बिस्तर। वो बेड देखकर लग रहा था मानो जैसे उसमें अभी भी कोई सोता हो, क्योंकि पूरा बिस्तर एकदम साफ सुथरा था। कविता बोली, राजेश ये बिस्तर इतना साफ है, जरूर यहाँ कोई रहता होगा। राजेश बोला, हाँ शायद तुम ठीक कहती हो, हमें आवाज देकर मदद के लिए पूछना चाहिए। दोनों सीढ़ियों से वापस नीचे आए। नीचे दरवाजे के पास पहुंचकर राजेश ने आवाज दी, हे, कोई है यहाँ पे? हमें मदद चाहिए, प्लीज हमारी मदद कीजिए। मगर कोई जवाब नहीं आया। राजेश ने फिर से आवाज दी, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। तभी राजेश ने बंगले के कोने में एक दरवाजे से हल्का सा धुआं बाहर निकलते देखा। राजेश बोला, कविता लगता है उस दरवाजे के पीछे रसोई घर है, जरूर वहां कोई होगा, तुम यहीं ठहरो, मैं जरा देख कर आता हूँ। कविता बोली, हाँ ठीक है, मगर जल्दी आना, मुझे बहुत अजीब लग रहा है।
राजेश उस दरवाजे के पास पहुंचा। उसने झांक के अंदर देखा और फिर अंदर घुस गया। उसका अंदाज़ा एकदम सही था। वो एक रसोई घर ही था। वहां बड़े बड़े चूल्हे थे जिनके ऊपर बड़े बड़े दो तांबे के भगोने रखे हुए थे और उनमें कुछ पक रहा था, मगर उस रसोई में कोई भी नहीं था। वो रसोई काफ़ी बड़ी थी। एक कोने में सूखी लकड़ियों का ढेर रखा हुआ था और कुछ ताज़ी हरी घास। दूसरे कोने में बर्तन, कुछ बेंत की टोकरियां जिनमें फटे पुराने कपड़े रखे हुए थे। वहां एक बड़ा लोहे का ड्रम भी था जिसमें लोहे का एक बड़ा ढक्कन रखा हुआ था। फर्श गीला था, मानो जैसे अभी कुछ देर पहले ही धोया गया हो। रसोई में ऐसी महक आ रही थी मानो जैसे चूल्हे में रखे उन दोनों बड़े भगोनों में गोश्त पक रहा हो। राजेश उन भगोनों के पास गया। उसने उनके ढक्कन को हटाना चाहा, मगर वो गर्म था। उसने पास ही पड़ी टोकरी में से एक कपड़ा उठाया। वो एक फटी हुई कमीज थी जिसके बटन टूटे हुए थे। राजेश ने उस कपड़े से पकड़कर भगोने का ढक्कन उठाया और अंदर झांक के देखा, और जो देखा वो देख के उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। उस भगोने के अंदर इंसानी मांस के टुकड़े पक रहे थे। ये देखकर राजेश के हाथों से भगोने का ढक्कन एक जोरदार आवाज के साथ जमीन में गिर गया। राजेश ने बगल में रखे बड़े से लोहे के ड्रम का ढक्कन भी हटाया और उसके अंदर भी देखा। उसके अंदर भी एक इंसान को काट कर रखा हुआ था। राजेश को समझते देर नहीं लगी कि वो लोग गलत घर में घुस आए हैं। राजेश तुरंत उस रसोई से बाहर की ओर भागा। उसने चिल्लाते हुए कविता से दरवाज़ा खोल के बाहर भागने को कहा। कविता उस बड़े दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगी, मगर वो जाम हो गया था। राजेश ने भी बहुत कोशिश की, मगर वो दरवाज़ा नहीं खुला। तभी दरवाजे के बाहर से एक घोड़े के हिनहिनाने की आवाज़ आई। बाहर कोई था। राजेश ने कविता को खामोश रहने का इशारा किया और उस दरवाजे पर लगे हुए बड़े से लोहे के कुंडे को अंदर से बंद कर दिया, ताकि बाहर जो भी था वो अंदर ना आ सके। फिर दोनों दबे पांव चलते हुए पास ही एक कमरे में घुस गए। उस कमरे की खिड़कियां टूटी हुई थी, मगर उनमें लोहे की ग्रिल्स लगी हुई थी। वो दोनों उन खिड़कियों से भी नहीं भाग सकते थे। कविता ने राजेश से पूछा कि उसने रसोई घर में क्या देखा। राजेश ने कविता की आंखों में झांकते हुए कहा, कविता, हम पूरे फंस चुके हैं। जो भी यहाँ रहता है वो इंसानों को मारकर उन्हें पकाकर खाता है। ये सुनकर कविता डर से कांप गई। कविता डरते हुए बोली, तो अब हम यहाँ से कैसे निकलेंगे? राजेश बोला, यहाँ के सभी दरवाजे बंद हैं और खिड़कियों में ग्रिल्स लगी हुई है, हम बाहर नहीं निकल सकते। कविता रोते हुए बोली, तो अब क्या हम मरने वाले हैं? राजेश कविता को गले लगाते हुए बोला, नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। राजेश खिड़की के पास गया और छुपकर बाहर देखने लगा। बाहर अंधेरा था, मगर चांद की रोशनी में कुछ कुछ दिखाई दे रहा था। राजेश ने दूर जंगल के पास कुछ हिलता हुआ देखा। उसने गौर से देखा तो पाया वहां पे एक आदमी और एक औरत खड़े थे जो बंगले की तरफ ही देख रहे थे।
वहां पे काफी अंधेरा था, कुछ भी साफ दिखाई नहीं दे रहा था। बस इतना पता चल पा रहा था कि दो जन खड़े हैं। तभी राजेश की नजर बंगले के पास घूम रहे एक घोड़े पे पड़ी। वो एक बड़ा काला घोड़ा था। उसके ऊपर एक लंबा चौड़ा आदमी बैठा हुआ था। वो घोड़ा बंगले के दरवाजे के पास ही घूम रहा था, मानो जैसे दरवाजा खुलने का इंतजार कर रहा हो। राजेश और कविता उसी को देख रहे थे। तभी आसमान से बादल छटे और बादलों के बीच से चांद बाहर आया और उसकी रोशनी में राजेश और कविता ने देखा, उस घोड़े के ऊपर जो लंबा चौड़ा आदमी बैठा हुआ था वो एक सिर कटा था, जिसने किसी अंग्रेज अफसर के कपड़े पहने हुए थे। राजेश और कविता को अपनी आंखों पे यकीन नहीं हो रहा था कि एक सिर कटा अंग्रेज अफसर अपने घोड़े में बैठकर उस बंगले के दरवाजे पे खड़ा था। बंगले के अंदर रसोई घर में पक रहे इंसानी मांस के टुकड़े और बाहर घूम रहा एक जीता जागता सिरकटा। ऐसा भयानक मंजर राजेश कविता ने अपने सपनों में भी नहीं देखा था। राजेश ने कविता से कहा, कविता, मैंने अभी बाहर जंगल में पेड़ों के बीच एक आदमी और एक औरत को खड़े देखा था। हमें उनसे मदद मांगनी चाहिए। कविता ने खिड़की से बाहर देखा। सच में जंगल में पेड़ों के बीच एक आदमी औरत खड़े होकर खिड़की की तरफ ही देख रहे थे। राजेश और कविता ने खिड़की से हाथ बाहर निकाला और हाथ हिलाकर जंगल में खड़े उन दोनों आदमी औरत से मदद मांगने लगे। मगर उस जंगल में पेड़ों के बीच खड़े वो दोनों बस राजेश कविता को घूरते ही रहे। तभी राजेश और कविता ने एक आवाज सुनी। कोई अंदर से उस बड़े दरवाजे का कुंडा खोल रहा था और फिर दरवाजा आवाज करता हुआ खुल गया। राजेश और कविता जिस कमरे में छुपे हुए थे उस कमरे के दरवाजे से छुपकर उन दोनों ने बंगले के मुख्य दरवाजे की तरफ देखा। उस बड़े दरवाजे से एक घोड़ा अंदर आया और उसके ऊपर बैठा हुआ वो अंग्रेज अफसर जिसका सिर नहीं था। राजेश और कविता की आंखें डर से फटने लगी। उनका शरीर डर से थरथराने लगा। एक जीता जागता सिरकटा देखकर उनके रोंगटे खड़े होने लगे। राजेश और कविता ने देखा बंगले के बीचों बीच कांच के झूमर के ठीक नीचे एक बड़ी टेबल रखी हुई थी और उसमें कई सारे बर्तन रखे हुए थे और उन बर्तनों में इंसान के पके हुए टुकड़े। वो सिरकटा अफसर अपने घोड़े से नीचे उतरा और फिर उसने घोड़े की पीठ में से एक झोला उतारा। उस झोले को लेकर वो सिरकटा खाने की टेबल तक आया। उसने एक कुर्सी खिसकाई और उस पर बैठ गया। फिर उसने अपने झोले से कुछ निकाला। राजेश और कविता बगल वाले कमरे से छुपकर ये सब अपनी आंखों से देख रहे थे। उस अंग्रेज अफसर ने उस झोले से जो निकाला वो देखकर राजेश कविता के होश उड़ गए। उसने उस झोले में से कटा हुआ सिर निकाला और अपने कंधे के बीचों बीच रखा। वो कटा हुआ सिर उस अंग्रेज के धड़ से ऐसे चिपक गया जैसे लोहा चुंबक से चिपक जाता है। उसके बाद उस अंग्रेज अफसर ने अपने सामने रखे बर्तन में से इंसानी मांस के टुकड़े निकाले और किसी जंगली जानवर की तरह नोच नोच कर मांस खाने लगा। उसका घोड़ा भी कोने में रखी हरी घास खा रहा था।
राजेश ने देखा बंगले का मुख्य दरवाज़ा खुला हुआ था और वो अंग्रेज़ खाने में एकदम खोया हुआ था। राजेश और कविता के पास भाग निकलने का अच्छा मौका था। वो दोनों सांस रोके धीमे धीमे दबे कदम दीवार से सटके दरवाजे की तरफ़ जाने लगे। उन दोनों की नज़र मांस खाते उस अंग्रेज़ अफसर पे ही थी, जो खाने में इतना व्यस्त था कि उसे होश भी नहीं था कि उसकी पीठ के पीछे दो ज़िंदा लोग भागने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे तैसे राजेश और कविता दोनों मुख्य दरवाजे तक पहुँचे और फिर दोनों वहाँ से बाहर निकल गए। उस बंगले से बाहर निकल के दोनों की जान में जान आई और दोनों पूरी ताकत से जंगल की तरफ़ भागे। जंगल में पेड़ों के पीछे छुपकर दोनों ने चैन की सांस ली। राजेश ने हाफते हुए कविता को गले लगाया और बोला, thank God यार, कम से कम उस भूतिया बंगले से तो बाहर आए। अब इस जंगल से बाहर निकलना है। मगर कविता एकदम खामोश थी। उसका चेहरा डर से सफ़ेद पड़ चुका था। वो बड़ी हैरानी से अभी भी बंगले की तरफ़ ही देख रही थी। राजेश ने आश्चर्य से उससे पूछा, कविता, क्या हुआ तुम्हें? कविता ने एक हाथ उठाया और उंगली से बंगले की तरफ़ इशारा किया। राजेश ने पलट के पीछे बंगले की तरफ़ देखा तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक गई। अब राजेश के चेहरे के भाव भी बदल चुके थे। उसका चेहरा सफ़ेद पड़ चुका था। राजेश ने देखा उस बंगले की खिड़की से हाथ बाहर निकाले दो लोग खड़े थे, एक आदमी और एक औरत। वो दोनों मदद के लिए इशारा कर रहे थे और वो दोनों कोई और नहीं, राजेश और कविता ही थे, जो उस बंगले से कभी बाहर निकल ही नहीं पाए। आज भी उनकी गाड़ी जंगल में जंगली बेलों से उलझी हुई देखी जा सकती है। आज भी उस बंगले से मदद के लिए पुकारती चीखें सुनाई देती हैं। आज भी उस जंगल में वो सिर कटा अंग्रेज़ अफसर अपने घोड़े में सवार गश्त लगाता दिख जाता है। दोस्तों, कैसी लगी ये कहानी? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। हाँ, जानता हूँ आप लोग सीताराम लोहार का तीसरा भाग सुनना चाहते हैं, लेकिन अभी उस कहानी में थोड़ा वक्त है। वो कहानी जुलाई के पहले हफ़्ते में आ जाएगी। तब तक आप मेरी दूसरी कहानियों का मज़ा लें और चैनल से जुड़े रहें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, नोटिफिकेशन बेल को दबा लें, ताकि जब भी मैं कहानी डालूं आपको पता चल जाए। इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हैं तो कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अपना ख्याल रखें और कहानी सुनते रहें। धन्यवाद।